Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम दो दिन का current affairs करेंगे, जिसमें हम फर्स्ट और सेकंड March के जो भी important current affairs हैं उन दोनों को हम कवर करेंगे इस video में। तो video आपके exam point of view से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम लोग रिवीजन क्वेश्चंस भी करेंगे ताकि हम साथ ही साथ में रिवीजन भी लेके चलते रहें, जिससे हम पुराना current affairs भी बिल्कुल भी ना भूलें। और फरवरी महीने की जो Monthly current affairs है उसकी दो video आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी गई हैं। सो उसका जो PDF है वो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, फरवरी महीने की पूरा मंथली PDF आप लोगों को ज़रूर मिल जाएगा। एक आध video, एक दो video और रह गई है, उसके बाद आपको कंप्लीट PDF एक ही में मिल जाएगा। सो PDF की आप लोग बिल्कुल भी चिंता ना किया करें, आपको PDF हर क्लास का ज़रूर मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास एक मोटिवेशन कोट से। आज देखो क्या है, there is never enough time to do everything but there is always enough time to do the most important thing. हर एक चीज़ करने का हमारे पास ज़रूरी नहीं कि इनफ टाइम हो कि हम हर एक चीज़ कर लें अपनी लाइफ में, लेकिन हमारे पास इतना इनफ टाइम ज़रूर होता है कि हमारी लाइफ के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो हम ज़रूर करें। तो हमेशा ध्यान दें कि क्या आपके लाइफ में ज़रूरी है, क्या चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करें। ये नहीं कि हर एक चीज़ कर लें, है ना, हर एक चीज़ करने से कुछ भी नहीं हो पाता है। सो इसके ऊपर पूरा का पूरा ध्यान ज़रूर दें। चलिए सबसे पहले एक डे पढ़ते हैं, ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, जो कि फर्स्ट March के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार की जो थीम रही है वो है remove laws that harm, create laws that empower. तो ये रही है ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन डे की थीम। अब नाम से पता चल रहा है, देखो ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन मतलब कोई भेदभाव नहीं। तो इसमें इस दिन का मेन उद्देश्य ही यही होता है कि अगर, अ, जैसे सभी लोगों के लिए, अ, जो भी कानून बनता है, जो लॉ हो गया, जो पॉलिसी हो गई, उसमें कोई भी भेदभाव ना हो और सभी को समानता के साथ, इक्वालिटी के साथ देखिए, और इसके साथ inclusion and protection of all people, मतलब किसी के साथ भेदभाव के बिना सभी चीज़ों को समान अधि-, सभी लोगों को समान अधिकार मिले, इसकी, इसको सुनिश्चित करता है ये दिन। ठीक है, तो इसका नाम ही है ज़ीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। ये आता है फर्स्ट March को। फरवरी की आपको डेज एंड थीम्स की video जल्दी मिल जाएगी, अ, तो आप लोग थोड़ा सा पेशेंस और रखें बस, ताकि हम उनको एक अच्छे से बना के आपको अपलोड कर सकें। चलिए अब पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। आज काफ़ी सारे क्वेश्चंस हम कवर करेंगे, तो कंप्लीट video को ज़रूर देखिएगा। Which countries researchers have developed nano robots to explore the moon for the first time? किस देश के रिसर्चर्स हैं जिन्होंने पहली बार चंद्रमा का पता लगाने के लिए नैनो रोबोट जो है वो विकसित किए हैं। चंद्रमा का मतलब हो गया जो मून्स होते हैं, जैसे हम खाली अपनी चंद मून की बात नहीं कर रहे और छोटे छोटे और जो मून्स हैं उन सभी का पता लगाने के लिए नैनो रोबोट्स को डेवलप किसके द्वारा किया गया है, तो ये मैक्सिको के रिसर्चर्स हैं जिन्होंने इन नैनो रोबोट्स को डेवलप किया है। ये जो इसमें देखिए पांच जो नैनो रोबोट्स हैं, टाइनी से रोबोट्स हैं, इनको मैक्सिको के द्वारा बनाया गया है और इसको 2022 में ही ये चंद्रमा के लिए रवाना हो जाएंगे। ठीक है, ये जो मिशन है ना, इसे United Launch Alliance Vulcan rocket से जो है लॉन्च किया जाएगा एंड 50 सालों में चंद्रमा पर उतरने वाला पहला ये अमेरिकी अंतरिक्ष यान होगा। तो याद रखेंगे कि इसको डेवलप किसके द्वारा किया है, मैक्सिको ने इन छोटे छोटे टाइनी से जो रोबोट्स हैं इनको डेवलप किया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। Who presided an emergency session of the General Assembly to discuss Russia's military operations in Ukraine? भाई आपको पता है रशिया और यूक्रेन के बीच में इस टाइम पे क्या चल रहा है। तो यूक्रेन में जो रशिया की मिलिट्री के ऑपरेशंस चल रही हैं उन पर चर्चा करने के लिए जनरल असेंबली में इमरजेंसी जो सेशन है इसकी अध्यक्षता किसने की है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा अब्दुल्ला शाहिद। देखिए अब्दुल्ला शाहिद जी जो हैं ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट हैं, तो इनके द्वारा ये जो अध्यक्षता है वो की गई है। अब ये जो अध्यक्षता है देखिए ये इलेवेंथ जो इमरजेंसी स्पेशल सेशन हुआ है जनरल असेंबली में, तो उसकी इन्होंने अध्यक्षता करी है। याद ये भी रखिएगा कि इलेवेंथ नंबर का ये इमरजेंसी स्पेशल सेशन हुआ है। अब देखिए इसमें ना इस इमरजेंसी सेशन कराने के लिए वोटिंग की गई थी, तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा वोट किया गया था स्पेशल इमरजेंसी सेशन को कराने के लिए, जिसमें भारत ने अपना जो मतदान है, मतलब भारत ने एक तरीके से परहेज़ किया, इसमें मतदान करने से मना कर दिया, आप कह लीजिए कि नहीं किया। ठीक है, तो भारत ने देखिए प्रस्ताव पर मतदान करने से इसमें परहेज़ किया। ठीक है फ्रेंड, तो आप लोगों से पूछेंगे कि इसकी अध्यक्षता किसने करी, तो अब्दुल्ला शाहिद जी ने करी। और ये कौन से नंबर का इमरजेंसी स्पेशल सेशन था, तो इलेवेंथ नंबर का था। ठीक है, चलिए अभी देखिए भारत ने यूक्रेन से जितने भी इंडियंस हैं उनको वापस लाने के लिए ऑपरेशन भी चलाया था और उस ऑपरेशन का नाम क्या रखा था, ध्यान रखेंगे ऑपरेशन गंगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the fifth Bangladesh India cultural meeting meet concluded in which city. ये जो पांचवी बांग्लादेश भारत की कल्चरल बैठक हुई है, ये किस शहर में संपन्न हुई है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे राजशाही। तो ये जो पाँचवें नंबर की, ध्यान रखेंगे कौन से एडिशन है, ये पांचवा एडिशन है और ये राजशाही शहर में संपन्न हुई है। ये जो फंक्शन था, इस फंक्शन की अध्यक्षता करी गई थी राजशाही जो शहर है इसके मेयर के द्वारा, और उनका नाम क्या है, ए एच एम खैरुज्जमा लिटन के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी गई। चार दिन का ये पूरा इवेंट चला था, 25 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक, और ये एक तरीके से सेलिब्रेट कर, इसने सेलिब्रेट करता है the birth century of Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman, the golden jubilee of the liberation of Bangladesh and fiftieth year of Bangladesh India friendship. तो ये जो पूरा का पूरा इवेंट हुआ है ना, ये इन सभी चीज़ों को कम आप कह लीजिए सेलिब्रेट करता है, इन सभी चीज़ों का जश्न मनाता है। तो याद रखेंगे कि ये कल्चरल मीट कहाँ पे हुई है, राजशाही जो शहर है वहाँ पे इसे कराया गया। बात आती है फिर बांग्लादेश की, तो कैपिटल है बांग्लादेश की ढाका, करेंसी है टका, प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद, प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना और यहाँ का नेशनल स्पोर्ट है कबड्डी। अगला क्वेश्चन है देखिए, for how many years cabinet has approved the national roll out of Ayushman Bharat digital mission of ministry of health and family welfare in February. देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है कि कितने वर्षों के लिए कैबिनेट ने फरवरी में जो ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय है इसके आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के राष्ट्रीय रोल आउट को मंजूरी दी है, तो कितने सालों के लिए जो मंजूरी है वो दी गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड यहाँ पे फाइव इयर्स के लिए इसको मंजूरी दी गई है। इसके लिए बजट भी रखा गया है सोलह सौ करोड़ रुपए का। अब इसके तहत क्या होगा, देखिए जो ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है इसके तहत citizens will be able to create their Ayushman Bharat health account number. तो वो अपने आयुष्मान भारत जो हेल्थ अकाउंट नंबर है उसको क्रिएट कर सकते हैं इसकी, इस मिशन के तहत। अब देखिए बात करते हैं आयुष्मान भारत स्कीम की। ये शुरू कब हुई? तो 2018 में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसे शुरू किया था। ये शुरू किया गया था सोशियो इकोनॉमिक सेंशन डेटाबेस के आधार पर जो बेनिफिशरीज़ है उनको चुना जाएगा कि उनका इकोनॉमिक या सोशियो बैकग्राउंड क्या है उसके आधार पर। It is largest health cover in the world. इसका उद्देश्य ये था कि पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे हेल्थ कवर के लिए पर फैमिली पर ईयर के लिए, ठीक है। तो इस उद्देश्य के साथ 2018 में इस स्कीम को शुरू किया गया था।
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar has launched the dash. तो यहाँ पे कौन सा इनिशिएटिव इन्होंने शुरू किया जिसका उद्देश्य रहा है motivating farmers to insure their crops. तो किसानों को अपनी फसल का बीमा करने के लिए प्रेरित करने के लिए नरेंद्र सिंह तोमर जी ने एक पहल की शुरुआत करी, जिस पहल का नाम है मेरी पॉलिसी मेरा हाथ। क्वेश्चन ये भी बन सकता था देखिए कि मेरी पॉलिसी मेरा हाथ जो ये इनिशिएटिव है, इस इनिशिएटिव को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो नरेंद्र सिंह तोमर जी के द्वारा किया गया है, ऐसे भी पूछ सकते थे। तो मैं थोड़े से डिफरेंट तरीका भी इसलिए रखती हूँ ताकि आप एग्जाम में कंफ्यूज ना हो कि कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकता है। इसका उद्देश्य यही है कि फार्मर्स को मोटिवेट करना कि वो अपनी क्रॉप का या जो उनकी फसल है उसका बीमा कराएं। ये डिलीवर करता है डॉक्यूमेंट ऑफ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना to farmers across the country. तो इससे देखिए 36 करोड़ जो फार्मर्स हैं वो इसको ऑप्ट करेंगे and 1 lakh crore has been disburse as a relief to those who suffered crop damage. कि जैसे फार्मर्स के क्रॉप ख़राब हो जाती है, जो अगर वो बीमा उसका करा लेंगे तो उस डैमेज का उनको रिलीफ दिया जाएगा, यानी उनको फिर उनको उसका कवरेज भी दे दिया जाएगा। जैसे हम अपने व्हीकल का, जैसे हमने कोई कार ली होती है तो हम उसका इंश्योरेंस कराते हैं ना कि खो गई या कार टूट गई, एक्सीडेंट हो गया, तो उसके हमें रिकवर मतलब उसके हमें पैसे मिल सके। तो सेम वही बात फार्मर्स के लिए भी बोली जा रही है कि आप अपने क्रॉप का इंश्योरेंस करा लीजिए, और ताकि मान लीजिए किसी वजह से आपकी फसल ख़राब हो जाती है तो उसकी भरपाई आपको मिल सके। ओके फ्रेंड, आप समझ में आ गया। चलिए क्वेश्चन है देखिए अगला, which company has announce the launch of Play Pass subscription service in India. तो किस कंपनी ने भारत में प्ले पास जो सब्सक्रिप्शन सर्विसेज को शुरू करने की अनाउंसमेंट करी है? ये अनाउंसमेंट गूगल के द्वारा की गई है, तो गूगल इसे भारत में शुरू कर रहा है। अब इससे होगा क्या देखो, तो जितने भी एंड्रॉयड डिवाइस यूज़र्स हैं ये उनको एक्सेस देगा, मतलब हाँ वन थाउजेंड एप्लीकेशन या वो गेम्स को यहाँ पर ख़रीद सकती हैं विदाउट एड्स, मतलब कोई उसमें बीच में ऐड नहीं आएंगे, तो वो इजीली क्या कर सकती हैं, इन ऐप को परचेज़ कर सकती हैं और जो भी पेमेंट है वो उसका कर सकते हैं, तो कोई ऐड वगैरह उनको इसमें नहीं मिलेगी। तो इसी को, इसी यही जो सर्विस है, यही सब्सक्रिप्शन है प्ले पास का, जिसमें उसको जिसमें उनको थाउजेंड एप्लीकेशन ऑफ गेम्स भी मिलेंगे। ओके, तो इसको गूगल के द्वारा शुरू किया गया, शुरू करने की घोषणा करी है भारत में। तो देखिए गूगल की बात आती है तो 1998 में इसकी शुरुआत हुई, कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है और गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following Indian navy ship has been formally affiliated to the port city of Visakhapatnam? तो देखिए इनमें से कौन सा भारतीय नौसेना का जहाज है जो औपचारिक रूप से विशाखापट्टनम के बंदरगाह शहर से संबंध है? तो आंसर हो जाएगा आईएनएस विशाखापट्टनम। तो रटने की ज़रूरत नहीं है, देखो विशाखापट्टनम से ही ध्यान रख लेना, आंसर यहाँ पे विशाखापट्टनम ही हो जाएगा। ये देखिए अभी एक इवेंट चला था, मतलब एक तरीके से एक्सरसाइज आपको ध्यान होगा, मिलान, जो कि एक मल्टीलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है। भारत देश में कई सारी जो आप कह लीजिए नेशन से उनको इनवाइट किया था, ठीक है। तो आईएनएस विशाखापट्टनम जो था वो दिसंबर के टाइम पे हमारी इंडियन नेवी में शामिल किया गया था, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है इंडियन नेवी की। तो इंडियन नेवी जिसकी स्थापना हुई 26 जनवरी 1950 को, प्रेजेंट टाइम में जो हमारे नेवल स्टाफ के चीफ हैं उनका नाम है एम आर हरि कुमार। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। इसका मोटो है शम नो वरुण, यानी may the lord of water be auspicious unto us. तो ये आप ध्यान रखिएगा इंडियन नेवी के बारे में। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है friends, which state police has launched three new digital initiative, जिसमें से एक है Anubhuti, a Q R code based feedback system, और उनमें से एक है ई चिट्ठा पोर्टल। तो ये जो एक तो ये आपका सिस्टम हो गया और ये जो पोर्टल है इसको किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो आंसर हो जाएगा दिल्ली पुलिस। तो फ्रेंड इस को दिल्ली पुलिस के द्वारा शुरू किया गया है। अब ये है क्या, बात करते हैं सबसे पहले अनुभूति की, जो कि एक फीडबैक मैनेजमेंट सिस्टम है। ये क्या करेगा, पब्लिक और पुलिस के बीच में जो टू वे कम्युनिकेशन है ना उसको स्थापित करेगा ये सिस्टम। सेकंड है ई चिट। ई चिट क्या करेगा, देखिए कि आठ घंटे की शिफ्ट सुनिश्चित करेगा और एक और ट्रांसपेरेंसी लेके आएगा। जो भी काम करते हैं कर्मी हैं उनकी इफ़िशियंसी कितनी है, वो क्या किस तरीके का वर्क कर रही हैं, उसकी ट्रांसपेरेंसी को बढ़ाएगा ये पोर्टल। तो इन दोनों को शुरू किया गया है दिल्ली पुलिस के द्वारा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देखिए at which valley will Himachal Pradesh get its first biodiversity park, जिसकी कॉस्ट लगेगी वन करोड़ रुपीस। तो हिमाचल प्रदेश के कौन सी घाटी में ये बन रहा है? तो आंसर हो जाएगा बुल्लाहा, भुलाहा वैली। तो बुलाहा वैली में मंडी एक जगह है जहाँ पे इस बायोडाइवर्सिटी पार्क को बनाया जाएगा। इस बायोडाइवर्सिटी पार्क का देखिए मेन उद्देश्य ये रहेगा कि हिमालय में जो मेडिसिनल हर्ब पाई जाती हैं, जो औषधें जड़ी बूटी पाई जाती हैं, उसकी डेप्थ एक्सप्लोरेशन करना। डेप्थ एक्सप्लोरेशन का मतलब हो गया कि उसकी गहराई से खोज करना, और, और जितने भी रिसर्चर्स हैं उनको ये अवसर देना कि उसको डेप्थ में उसके बारे में जान सकें। साथ ही साथ में इसको टूरिज्म एक्टिविटी के साथ में लिंक करना। तो बायोडाइवर्सिटी पार्क से क्या होगा, वहाँ पे टूरिज्म एक्टिविटीज़ भी होगी, साथ ही साथ में वहाँ एक्सप्लोरेशन भी किया जाएगा। तो ध्यान रखेंगे हिमाचल प्रदेश का ये पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क है, हमारे भारत का नहीं है, हिमाचल प्रदेश का पहला है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में इस टाइम में सीएम है जयराम ठाकुर और गवर्नर है राजेंद्र अर्लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फ्रेंड। तो अगला क्वेश्चन देखिए, which state government has announced a camel protection and development policy in its budget 2022-23। कौन सी राज्य की सरकार ने अपने बजट में ऊँट संरक्षण और विकास नीति की घोषणा की है? ये घोषणा करी है राजस्थान की, जो अभी बजट पेश किया गया, और राजस्थान का बजट पेश किसके द्वारा किया गया था? वहाँ के सीएम अशोक गहलोत जी के द्वारा, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा देखा गया है राजस्थान में कि जो नंबर ऑफ़ कैमल्स है ना, उनकी संख्या कम हो रही है, घट रही है। तो इसको देखते हुए राज्य सरकार ने अपने बजट में कैमल प्रोटेक्शन और डेवलपमेंट पॉलिसी की बात करी है। इसके लिए 10 करोड़ रुपए का बजट भी जो है प्रपोज किया गया है ताकि उनकी प्रोटेक्शन किया जा सके, ओवरऑल डेवलपमेंट किया जा सके स्टेट एनिमल का, क्योंकि राजस्थान का स्टेट एनिमल क्या है? कैमल है, ठीक है। और राजस्थान की सरकार ने 2014 में कैमल को अपना स्टेट एनिमल डिक्लेयर किया था। तो इस क्वेश्चन से थोड़ा सा क्वेश्चन को रिलेट कर सकते हैं, देखिए कि कब कैमल को राजस्थान सरकार ने स्टेट एनिमल डिक्लेयर किया, तो आपका आंसर हो जाएगा 2014 में। राजस्थान जहाँ के सीएम है अशोक गहलोत, गवर्नर है Kalraj Mishra. Important national park में देखिए सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, एक तो केवलादेव खाना पूछा जाता है, रणथंबोर एंड सरिस्का। इंपॉर्टेंट डैम में ध्यान रखेंगे राणा प्रताप सागर डैम जो कि चंबल रिवर के ऊपर है, और एक और ध्यान रखेंगे बिलासपुर डैम जो कि बानस रिवर के ऊपर है डैम, ये आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which of the following court has directed state government of Tripura to form a panel for the protection and preservation of the wetland across the state. किस अदालत ने त्रिपुरा की राज्य सरकार को राज्य भर में जो वेटलैंड्स हो गए उनके संरक्षण के लिए एक पैनल बनाने का निर्देश दिया है कि आप एक पैनल बनाइए ताकि जो वेटलैंड्स हैं उनको प्रोटेक्ट किया जा सके। और यहाँ पे कोर्ट कौन सी है? त्रिपुरा हाई कोर्ट है, ठीक है। बात करते हैं देखिए कि ये जो आ, आ, क्या है मतलब इसके अंदर, इसके बात करते हैं। The state would also be advised To include ornithologist as well as environmentalist to form part of said committee. मतलब राज्य को यह भी सलाह दी जाएगी कि उक्त समिति का हिस्सा बनने के लिए जो पक्षी वैज्ञानिक हैं, साथ ही साथ में जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाए, क्योंकि वो उस चीज़ के बारे में बेहतर तरीके से और अच्छे से जानते हैं, कैसे उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इसके बारे में भी उनको पता है। ठीक है, तो त्रिपुरा का जो हाई कोर्ट है तो वो एक पैनल बनाएगा जो कि रिस्पॉन्सिबल होगा वेटलैंड्स के प्रोटेक्शन के लिए और उनके प्रिजर्वेशन के लिए, उनके संरक्षण के लिए। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, देखिए कौन सा बैंक है जिसने अनाउंस करा है the launch of project bank Sakhi. तो उड़ीसा में प्रोजेक्ट बैंक सखी को शुरू करने की घोषणा किसके द्वारा करी है? बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने करी है। तो right answer is option number A. अब इस प्रोजेक्ट में क्या होगा, देखिए इस प्रोजेक्ट के तहत बैंक अकाउंट खोलने के लिए उड़ीसा के लोगों को घर घर और परेशानी मुक्त पहुंच प्रदान की जाएगी। मतलब घर ही जाकर उनका बैंक अकाउंट ओपन किया जाएगा, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो आराम से हैसल फ्री अपना जो बैंक अकाउंट है वो घर बैठे खोल सकते हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र जिसकी शुरुआत हुई 1935 में और इसका हेडक्वार्टर है पुणे में। इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है ए एस राजीव। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who won outstanding performance by a female actor in a leading role award at the Screen Actor Guild Awards जो कि कैलिफोर्निया में हुए। देखिए हाल ही में ये जो अवार्ड्स हैं ना ये हुए कैलिफोर्निया में। इसमें सिंपल हमसे ये पूछा गया है कि outstanding performance by a female actor in a leading role में ये अवार्ड किसे मिला है, तो आंसर हो जाएगा जेसिका चेस्टेन को ये जो अवार्ड है वो दिया गया है फीमेल कैटेगरी में, इनकी film the eyes of Tammy Faye के लिए। वहीं इसी में बात करते हैं outstanding performance by a male actor in a leading role. Male actor में किसे मिला है, तो ये मिला है विल स्मिथ को किंग रिचर्ड के लिए। ठीक है, दोनों ध्यान रखो, फीमेल में जेसिका और मेल में विल स्मिथ. इसी में अदर विनर्स की बात करते हैं तो देखिए सपोर्टिंग रोल में फीमेल एक्टर में किसे मिला है, तो अराइन डिबोस को मिला है वेस्ट साइड स्टोरी के लिए, और मेल एक्टर को मिला है Troy Kotsur C O D A के लिए। ठीक है, ये तो हो गए हमारे सपोर्टिंग रोल में। वहीं ड्रामा सीरीज़ में मेल एक्टर में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला है ली जंग जे जो कि स्क्विड स्क्विड गेम से हैं, और ड्रामा सीरीज़ में ही फीमेल एक्टर में मिला है लंग जंग हू हियोन, ये भी स्क्विड गेम सीरीज से हैं। ठीक है, तो ये कुछ अदर विनर्स हैं जो कि आप लोगों से इसी तरीके से पूछे जाएंगे डायरेक्टली ही। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है friend, who has been appointed as a new chairperson of SEBI for a period of three year. तो तीन सालों के लिए सेबी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
आंसर हो जाएगा माधवी पुरी बच। तो इनको अपॉइंट किया गया है सेबी के चेयरपर्सन के रूप में। ध्यान रखिएगा, सेबी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, इसके चेयरपर्सन के बारे में ज़रूर पूछा जाएगा। और इन्होंने सक्सीड किया है अजय त्यागी को। यह पहली बार है कि किसी वुमेन को, किसी प्राइवेट सेक्टर के व्यक्ति को सेबी के प्रमुख पद के लिए चुना गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा। सेबी की एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और 1992 यानी उन्नीस सौ बयानवे में सेबी की स्थापना हुई थी। सेबी यानी securities and commodity market in India. कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो देखिए राकेश शर्मा, ये आईडीबीआई बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर दोबारा से अपॉइंट किए गए। वहीं बात करते हैं संजीव सन्याल की, तो ये इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल यानी पीएम की जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है इसके फुल टाइम मेंबर बने हैं। के एन राघवन ये नए चेयरमैन बने हैं इंटरनेशनल रबर स्टडी ग्रुप के। एंड ताकुया शिमुरा ये अपॉइंट की गई है होंडा कार्स इंडिया की नई प्रेसिडेंट और सीईओ, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला है अश्नीर ग्रोवर ने किस कंपनी और उसके बोर्ड से भी हाल ही में रिज़ाइन कर दिया है। वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपने वैसे देखा होगा, अगर आप शार्क टैंक देखते होंगे, अगर किसी को नहीं भी पता होगा तो शार्क टैंक से आपको इनके बारे में ज़रूर पता चल गया होगा। तो ये भारत पे के सीईओ थे, लेकिन इन्होंने अब अपने सीईओ पद से आपके लिए इस्तीफ़ा दे दिया है, यानी इन्होंने कंपनी से रिज़ाइन कर दिया है। क्यों ऐसा हुआ है? तो देखिए फर्स्ट March को ही इन्होंने अपनी कंपनी और उसके बोर्ड से इस्तीफ़ा दे दिया। ये हुआ भारत पे की इनकी जो वाइफ है माधुरी जैन ग्रोवर, तो माधुरी जैन ग्रोवर की जो सेवाएँ हैं उनको समाप्त करने के बाद ही न्यूज़ आई थी कि यहाँ पे देखिए फाइनेंशियली इरेगुलेटरी होती है, तो इसका एक एलिगेशन था और उसी अनियमितताओं को लेकर उनकी पत्नी और जो कंपनी के नियंत्रण प्रमुख माधुरी जैन ग्रोवर हैं, उन्हीं उनकी जो सेवाएँ हैं उनको समाप्त किया गया और उसके दो दिन बाद ही अश्नीर ग्रोवर ने भी अनाउंसमेंट करी है रिजाइनेशन की, तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए, इंडिया ने आ, कितने मेडल जीते हैं at the Singapore weight lifting international in February 2022। तो अभी जो ये वेट लिफ्टिंग का चैम्पियनशिप हुई है, Singapore weight lifting international championship, इसमें इंडिया के द्वारा कितने मेडल जीते गए हैं? तो आंसर हो जाएगा टोटल आठ मेडल जीते गए हैं, जिसमें छः गोल्ड है, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज है। तो ध्यान रखिएगा इंडिया के जो वेट लिफ्टर्स हैं विकास ठाकुर और सेकेंड नेम है वेंकट राहुल रागला, इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है और विकास ठाकुर ने इसमें गोल्ड मेडल जीता और वेंकट राहुल के द्वारा इसमें जीता गया bronze medal Singapore weight lifting international championship में।
सिंगापुर वेटलिफ्टिंग इंटरनेशनल जो कि क्वालिफाइंग इवेंट था 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स का, जो कि कहाँ पे होंगे, बर्मिंघम में होंगे। ये 28 जुलाई से लेके 8 अगस्त तक किए जाएंगे। और इसमें देखिए ओलंपिक जो सिल्वर मेडलिस्ट मीराबाई चानू है वो भी इंक्लूड हैं, ठीक है। तो एक ये एक तरीके से क्वालिफाइंग था कि आप इसमें क्वालिफाई कर इस मतलब कॉमनवेल्थ गेम के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं इस, इस चैम्पियनशिप से। क्वेश्चन है अगला देखिए friend, who won a gold medal in the 52 KG category at the 73rd Strandja Memorial Tournament in Sofia Bulgaria. ये जो टूर्नामेंट हुआ है फ्रेंड, ये हुआ है सोफिया बुल्गारिया में। क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा गया है कि इसमें 52 केजी कैटेगरी में गोल्ड मेडल किसने जीता है, तो इंडियन बॉक्सर निखत जरीन के द्वारा जो है 52 केजी कैटेगरी में जो है गोल्ड मेडल जीता गया है। She has become the first Indian boxer जिन्होंने दो गोल्ड मेडल जीते हैं स्ट्रेंजा मेमोरियल बॉक्सिंग में। ध्यान रखिएगा ये पहली मुक्केबाज बन गई हैं। इसी में नीतू का नाम ध्यान रखेंगे, इन्होंने 48 केजी कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है देखिए, who won a gold medal in the Moscow Wushu Stars Championship which was held in Moscow. ये हुई कहाँ पे थी? मॉस्को में हुई थी। इसमें गोल्ड मेडल जीता है इंडिया की सादिया तारिक ने। ओके, सादिया तारिक जो कि श्रीनगर से बिलोंग करती हैं और ये दो बार गोल्ड मेडलिस्ट रही हैं जूनियर नेशनल वुशु चैम्पियनशिप में। रिसेंटली उन्होंने सिक्योर किया है gold medal in the twentieth junior national wushu, wushu championship जो कि लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जालंधर में हुई थी। तो वहाँ पर भी इन्होंने गोल्ड मेडल सिक्योर किया है और रिसेंटली इन्होंने मॉस्को की वुशु स्टार चैम्पियनशिप में भी गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, who among the following has won the Mexican Open title, जो कि कहाँ पे हुआ है? मैक्सिको के अकापुल्को में हुआ है। तो इसमें ये जो मैक्सिकन ओपन टाइटल है ये जीत लिया है राफेल नडाल ने, ठीक है। तो राफेल नडाल के द्वारा इसको जीता गया है। उन्होंने इसमें डिफीट किया है कैमरॉन नूरी को। नडाल का पहला जो ये टाइटल था 2005 में इन्होंने पहली बार खिताब जीता था और 2013 और 2020 में भी इन्होंने ये जो खिताब है वो अपने नाम किया। कौन सा बात हम कर रहे हैं? ऑस्ट्रेलियन ओपन की, ठीक है। तो फिर से जो अब 2022 का जो टाइटल है वो भी किसके नाम गया है? राफेल नडाल के नाम गया है। राफेल नडाल की बात करते हैं तो देखिए स्पेन के जो राफेल नडाल हैं उन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेंस सिंगल फाइनल जीता।
टेनिस में एसलन कारात्सेव जो है, इन्होंने सिडनी टेनिस जो क्लासिकल फाइनल हुआ था उसमें मेंस सिंगल का टाइटल जीता और ये इनका तीसरा एटीपी टूर टाइटल रहा। World number six Rafael Nadal ने जीता है मेंस का single tennis title Melbourne summer set one में। और जो अभी डेविस कप हुआ था 2021 में, वो जीता रशियन टेनिस फेडरेशन के द्वारा, जिसमें उन्होंने क्रोएशिया को डिफीट किया और डेविस कप अपने नाम किया। तो फ्रेंड ये थे हमारे आज के कंप्लीट क्वेश्चंस। तो चलिए अब हम लोग रिवीजन कर लेते हैं एक जो हमने पढ़ा था। इंडिया ने जो यूक्रेन में इंडियंस फंसे हुए हैं उसको इनको इवैक्यूएट करने के लिए कौन सा मिशन शुरू किया, तो मैंने आपको बताया था ऑपरेशन गंगा उसका नाम है। इसके बाद देखिए who has become the first black woman जिनको अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के लिए सिलेक्ट किया गया है, इनका नेम क्या है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा केतांजी ब्राउन जैक्सन। नेक्स्ट है the third edition of joint military exercise X Dharm Guardian, ये कौन से दो देशों के बीच में हुई है, तो ये इंडिया और जापान के बीच में हुई है और कर्नाटका के बेलागवी जगह है वहाँ पे इसको कराया गया। नेक्स्ट देखिए इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत की क्या रैंक रही है, तो भारत रहा है इसमें 43 नंबर पे, पहले नंबर पे है यूनाइटेड स्टेट्स, सेकंड नंबर पे है यूनाइटेड किंगडम और इस इंडेक्स को global innovation policy centre of the US chamber of commerce के द्वारा रिलीज़ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से कौन सा आईआईटी है जिसने लॉन्च किया है वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट वियरेबल एयर प्यूरीफायर, तो आईआईटी दिल्ली ने इसे लॉन्च किया। नेक्स्ट देखिए कौन सी आईआईटी के साइंटिस्ट हैं जिन्होंने एक nano particle based biodegradable carbonide metabolite को डेवलप किया है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आईआईटी कानपुर। नेक्स्ट देखिए भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी कैंपेन को कौन सी मिनिस्ट्री ने शुरू किया है, तो इसे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने शुरू किया है। इसके बाद है former chief minister Hemananda Biswal, हाल ही में इनका निधन हुआ, ये किस राज्य के सीएम रहे थे, तो आंसर यहाँ पर देखिए हो जाएगा उड़ीसा की। ये दो बार सीएम रही हैं और he was the first tribal CM of Orissa. Next देखिए कौन सी स्टेट ने स्टेट एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी को लॉन्च किया, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने इस पॉलिसी को शुरू किया है। इसके बाद देखिए कौन से बैंक के एमएसएमई कौन मतलब पूछा गया है कि जो नारायण राणे है इन्होंने किस बैंक के एमएसएमई रुपए क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है, तो बैंक का नाम है Union Bank of India. Next is which of the following जिसको अवार्ड मिला है India's most trusted public sector company का अवार्ड दिया गया है, तो कोल इंडिया लिमिटेड को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है देखिए निम्न में से कौन है जिन्हें प्रेस्टिजियस बोल्ट्समैन मेडल से सम्मान सम्मानित किया गया और ये इस मेडल से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय बने हैं, इनका नाम है दीपक धार। नेक्स्ट देखिए सिंगापुर इंटरनेशनल में गोल्ड मेडल भारतोलन में वेट लिफ्टिंग में गोल्ड मेडल किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा मीराबाई चानू। तो फ्रेंड ये थे हमारे कंप्लीट क्वेश्चंस एंड परसों आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया था कि जो स्मार्ट कार्ड आर्म लाइसेंस है और जो शस्त्र एप्लीकेशन है, इसे किसने लॉन्च किया है? तो अमित शाह के द्वारा इसे लॉन्च किया गया, बिल्कुल करेक्ट आपने बताया। और सेकंड क्वेश्चन ये था कि बीजिंग जो ओलंपिक विंटर ओलंपिक्स हुए, इसमें भारत समेत टोटल कितने देशों ने पार्टिसिपेट किया? तो टोटल 91 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया। सबसे ज़्यादा मेडल इसमें नॉर्वे ने जीते हैं, सेकंड पे रहा जर्मनी और तीसरे पे रहा चाइना। भारत के द्वारा इसमें कोई भी मेडल नहीं जीता गया। तो सभी ने बिल्कुल सही आंसर करी है। Thank you very much, आप लोग कमेंट करती हैं। आज कमेंट हमने रखे हैं सुरेंद्र कौर, उज्ज्वला दास एंड जयश्री जैना का। तो चलिए आज के क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। नाटो मेंबर्स कंट्रीज़ ने कंडक्ट किया एक मैरीटाइम एक्सरसाइज नेपच्यून स्ट्राइक 22। ये एक्सरसाइज कौन सी जगह पर हुई, कौन से प्लेस पर हुई, ये बताइएगा। सेकंड देखिए क्वेश्चन है कि पराक्रम दिवस के अवसर पर इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जो होलोग्राम स्टैचू है इसे किसने अनवील किया। और नाटो के बारे में भी बताइएगा कि जो भी आपको इसकी इन्फॉर्मेशन पता है वो आप लोग अपनी नॉलेज को शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। I hope so आज के सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। एंड कभी-कभी देखिए ऐसा हो जाता है कि किसी रीज़न की वजह से सीए की वीडियो नहीं बन पाती है current affairs की, तो उसका आपको नोटिस भी दे दिया जाता है। लेकिन आप चिंता ना करा करें कि हम लोग जो current affairs रह भी गया होगा उसे छोड़ेंगे नहीं, बाद में हम उसे ज़रूर कवर करेंगे। Thank you so much for watching this video.